हमें अपने आपको गरम रखने के लिए कुछ करना होगा हार मानने की कोई जरूरत नहीं है आज एक ओडिशन में तुम नाकाम होगे तो क्या हुआ अभी ने सीखने के लिए अच्छा गुरू होना बहुत जरूरी है तुम चिंता मत करो हम तुमें अभी ने की बकरिया बारी किया बारी किया वो ऐसे आ रहे थे बारी किया सिखाएंगे फिर देखना अब छोड़िये ना पुस्पाजी आप भी कहां मतलब अच्छा गुरू कहके आप सिखा रहे हैं बताए पहले सा दर्द में है भाई और कितना दर्द दीजेगा इसको अरे हां दर्द से याद ठोड़ा रामे रौक्टर के पास गयें बोले कि भाई बहुत जूर का कमर दर्द है हमको तक दम हमारा जान हुम हलक में आ गया था दवायू है अब इक दम ठीक है दम कमर दर तो तूमारी पेट में था ना मतलब पीट में दर था, उसके बाद से फेट से होते हो तो पीट में गया, उसके बाद से कमर में एक मिनिट चीते जूट बोला ना तुमने हमसे, बहाना बनाया ना ड्यूटी से बचने के लिए जीते क्या हो गया है तुम्हें, उस मारपीट की एक हाथसे ने तुम्हीं इतना बदल कर रख दिया तुम्हारा तुम्हारे ड्यूटी के लिए, तुम्हारे वर्दी के लिए समरपन, प्रेम, आदर, सम्मान सब छीन लिया तुमसे चीते रोजाना हजारों पुलिस कर्मियों के साथ ऐसे हाथ से होते हैं तो के सब अपनी वर्दी का सम्मान भूल जाए अपना फर्ज भूल जाए अपनी वो कसम भी भूल जाए जो इस वर्दी को पहनते हुए हम सब लेते हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए हम अपना फर्द नहीं भूलेंगे, हमारे ड्यूटी करेंगे, मर्ते दम तक निभाएंगे उसे ऐसे मत कर, अपने व्यक्तिकत अपमान का बतल अपनी वर्दी से मत ले मैडम सर आईए के हैं, जाहिन मैडम, जाहिन मैडम सर का है, नहीं वो तो नहीं आई, क्यों? ब्रिजेश नाम के आदमी को हम पकड़ने गए थे, गोमती नगा फैक्तरी में, जिसके पास चिंगारी गैंगे खिलाफ इन्फोर्मिशन थी, और जैसी वहां पहुंचे तो महां पर किसी ने हमला कर दिया गैस का, हम देहोश होगो और जैसी हम भोश में तो मैडम सर वहां थी नहीं, सिरफ उनका फोन मिला हमको, गायब होगी है वो मैडम सर गायब थी, मगर इस ब्रिजेश से सबूत लाने तो हम गये थे, मैडम सर ने हमें भीजा था, हम तीनों को कहाँ? आप पूछो इन से, ये भी साथ में थे हमारे ये सब का चल रहा है, हमको समझ में नहीं हा रहा है क्योंकि वहाँ पर बिजेश नाम का आदमी नहीं था वहाँ पर अंडर्कवर पुलर्स वाला था, जो मैडम सर के कहने पर ये सब कर रहा था, ये क्या चल रहा है ऐसे कहें करेंगे मैडम सर? हमारा परीजेश, मैडम सर करीज़ेश, इन दोनों के बीच में क्या परीज़े? अब सब लोग हमको अईसे कहें देख रहे हैं पूरा देपार्टमेंट मैडम सर को ढूंड रहा है पूरा देपार्टमेंट में समझ में नहीं आरे हैं मैडम सर को क्यों किद्नेप करेगा अब हमारे साथ चल रहे हैं गोंतिनगर के उस गोविन फैक्ट्री में वहाँ पर हमें ब्रेजेश नम का अदमी मिलेगा जिसके पास चिंगारी गायं के खिलाफ हुकता सबूत है हम जानते है कौन है इसके पीचे कौन अई कहा जा रही आप हमें तु बत कौन हो सकता है बोर मेरे वजीर क्या ख़बर लई है दस मिनट है तुमारे पास इस दस मिनट में तुम दो काम कर सकती हो पहला अपने सारे इश्च देवता का स्वारन कर लो और अपनी आत्मा की मोक्ष की परात्रा कर लो और दूसरा हमको यह बताकर कि मैडम सरकाह है तुम अपने अगले जनम के लिए उपर वाला के शुक्रियादा कर सकती हो अब बोलो तुमें क्या करना है देख दोस्ती का हाथ बढ़ा है ना इसे तेरी बात सुन ली मैंने दोस्ती मैं सौ कून माफ नहीं तो अब तक शिवानी के साथ इस टोन में किसी ने पात की होती ना तो उसको जो गट जमीन के नीचे सौ तुकड़े करके गाड़ दिया होता दोस्ती का हाथ बढ़ा है मैंने डिस्रिस्पेक करने का लाइसेंस भी दिया है सीरे सीरे बता क्या हुआ ज्यादा अंजान बनने का जुरत निये शिवानी तुमको अच्छे से पता हैं क्या बात कर रहे हैं हम गोंती नगर पैक्प्री जा रहे थे विजेश से मिलने जिसके पस्चिंगारी गैंके खिलाफ सबूत था ये तुम्हारे अलावा और कोई नहीं जानता था ना तो तुमने सबूत को गाइब किया तुमने मैञडम सर को भी गायब कर दिया वाद अच्छा फादा उठाया ना तुमने इस इस बात का अब सच बता रहे है कि 10 मिलट के अंदर-अंदर अगर मैडम सर सही सलामत थाना मेंं नहीं पॉचेगी ना तो महिया कसम बता रहे हैं कि तुम्हारे रंग्रेज गली को जलाके राख ना कर दिया ना, तो हमारा नाम करिश्मा सिंग नहीं है। क्या हुआ, क्या हुआ जिवानी, सब ठीक तो है न मिटा। ताई वो हसीना मले को किसी ने उठा लिया है। और करिश्मा सिंग को लगता है कि हमारा काम है। अरे तू कहा जा रही है। ताई उसको ढूणने, खत्रे में है वो। अरे साफ साफ दिखाई दे रहा है कि उसके खिलाफ कोई बहुत बड़ी चाल है। अरे जी जी पागल मदबन। पुलिस वाली गायब हुई है। तने के लगता है कि अभी तक सारा विबाग हाथ पे हाथ दरे बैठा होगा। अरे अभी तक तो उन्हेंने सारे सहर के जमिन खोद मारी होगी हसीना मलिक को ढूणने के लिए। तू क्यों टेंसन ले रही है। अरे ढूड लेंगे वो लोग। अगर हसीना मलिक ने भी यही सोचा होता नौ तो आज तेरी जिजी तेरे सामने जिन्दा नहीं खड़ी होती बिन्नी। ये जिन्दगी उसकी कर्जदार है। उसने तो जमीन आस्मान एक कर दी थी बिन्नी मेरे लिए। मुझे बचाने के लिए। और आज जब उसे मेरी जरूरत है तो मैं पीछे हाट जाओ। और वैसे भी। हसीना मलिक जैसी पुलीस ओफिसर को इस समाज की बहुत जरूरत है। उसे कुछ नहीं होना चाहिए। हाटों खीक है बहां भी जलते हैं तेरे साथ। नहीं ताहिए। अरे वो करिश्मा सिंग के सिर पर खून सवा रहे फिलहन। वो निकली है यहा के लिए। हसीना मली को ढूंडने। यहाँ पर कुछ गड़बर नी होनी चाहिए। इसलिए तु यही पर रुक। और यहाँ की चीजे कंट्रोल में रख। मैं आती हूँ। अब जिची। या अल्ला। हसीना के फासत कर। यहाँ अल्ला। यह रास्ता जरूर सेंट्रल सिस्टम से जुड़ता होगा। हर जगा इस तरह के वेंट बने होते हैं। हमें इसे खोलना होगा। हाँ नुर झास्टा जुर झाने घंक आए बीज करिज दे दूआ। ह एाओ झुए से टूए बीज वगера झाल गिर वाल बीज एल बीज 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 तू यह अपर क्या कर रही है? क्या कर रही है तू? तुमारे वक्त के साथ ने हमारे सायान में भी जवाद दे दिया है तू? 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 चब कौड़ी में बैट रही है वरना चित्रा देंगे यहीं बता रहे हैं तू? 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 सारा अमा! यह क्या हो आज है अरे इवार्स? क्या हुआ है? तू? वो वो शिवानी तू को अपने साल सबरदस्ती ले गई कोट? को ले गया जिजी को? वो करिश्मा सिंग क्या? क्या करते? सब पलक जपकते ही हो गया? और उसने ताई के सर पे बंदूग भी तो लगा रखी थी? हम क्या करते ताई के जिंदगी खत्रे में कैसे डाल सकते थी? यह गूड मकजा भी भी तो वह खत्रे में हुई ना? मैं ना छोड़ूंगी उस करिश्मा सिंग को चीर के दो ना कर दियाना उसे तो मारा नाम भी बिंदी नहीं हध्या निकल सारे अपने रुक्या बिंदी करिश्मा सिंग शिवानी को नहीं उठाया है पूरी चिंगारी ग्यांग के खिलाब खुली जंग का एरलान किया है उसे अब समय आ गया है बिंदी पुलीस वालों को चिंगारी गैंग की ताकत दिखाने का सबर फेलादो पूरे शहरों में चिंगारी गैंग से जुड़ा हर सक्त इसके पास जो हतियार है देखे बस बहिरा थाने पहुंचाए जला के राक कर देंगे अज उस थाने को जिनगारी उनोने लगाई है दमाग का हमोने सुनाएंगे तो पयठे पयठे हिया पर बथे आपी का रही थीन आपको कमजोरी हो गया है और पको चकर आ रहा है घेढ़ा काकर गिर जईएगा आपका अबिपिन आ पूब देदिए!.. नोड़के होगे, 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 होगे! कोई दिककर बॉला बात में निवीट हो जएगा! चिता भाई, ये क्या हो रहा है? अरे हाहा, और हमेर भी तो होईगे इनकी अब चुप करो ना एक तो हमारी बहु फोन भी नहीं उठा रही है तो कब उठाती है आपका फोन ऐसे कब तक जहलेंगी गर्स निकाल क्यों नहीं देती आप उनको अब चुप करो ना पता नहीं कहां चली गई 270 जान लेकर मानेगी यह लड़की 340 अब फोन उठाईये ना 400 बसरे चुनना भाई MBPS बसना 400 किसका BP होता है 400 बोल रहा है तो है जीता मैं उदर देख के बात नहीं कर रहा हूं मैं फोन बात कर रहा हूं फोन पर यह देख हां मैं सामना लेको रेट बता रहा हूं रेट क्या बिखता है तुम्हारे दुकान का जो रेट बता रहे हो तुम उसको जहरीली चाहे हां इतो इसे चो नास दिया साव गुंडो क्या गेंग्स मैं वन लिवन सिंग रल आता माजी से टकली जिता भाई इसका कुछ करती क्यों नहीं क्यों नहीं इसको जंगल में छोड़ाते चाह सरकस में जूट परताश नहीं है मुझे मैडम सर हमारी लिए भगवान है उनके लिए मैं इसकी जान भी दे सकता हूं और इसकी जान ले भी सकता हूं तो हुट जान तो तो मेरे सामने आ जाये जिसने मेडम सर को अगवा किया है फिर देखना में क्या करता हूं वह अभी गया तो तुम कर क्या लोगे हा? जिंघवर के रख तुम बाय उसको जिँटिंग करा इसको जिटिंग कर रा सो कुंडो क्या गेंज, मैं अन्ली वन, सिंगल. क्लुप करो सब लोग, एक तु फोन नहीं लग रहा है, उपर चे तुम लोगों कि बक्याती चल रही है. करिश्मा सिंग, छोड़ दे मुझे, तु नहीं जान्थी कि तु क्या सरी है. मैंने नहीं हसीना मली को गायब किया है, तु नहीं जान्थी, तु कितनी बड़ी मुसीबत को नहीं होता दे रही है, छोड़ मुझे! कर डा द्रोस मुझेे, थाथ दोmalुग तु काया है, प्रोस मुझे मुझे, पषले, बड़ी मुझे का इंटे अयकर Уraस्मा रही है? कि एक मिल एक मिल यह है किसी उठा कर लेकर आई है अब पता है यह शिवानी यह शिवानी ताही कितना बड़ा बवाल खड़ा हो जाएगा अरे इसके समर्धतना हमारी थाने को जला कर राख कर देंगे मैडम सर का क्या है कुछ पता चलो इसी नहीं कायब किया मैडम सर को यही है सारे फसाद का चड़ और अब यही हमको बताएगी किसने मैडम सर को कहा है कहा है मैडम सर तेरा दिमाग हराब हो गया करिश्मा सिंग गुस्ते से ना तू पागल हो गई है अरे भोड़ा तो अकल से क उसका सबूत ब्रिजेश हमें देने वाला था, जो सरफ तुम्हें पता था कि हम और मैडन सर उस फैक्टरी में जा रहे थे, अगर वो सबूत मैडन सर के हाथ लग जाता तो तुम्हारा पूरा पूरा चिंगारी गैंग ऐसे, चुठ्कियों में ताश के पत्तों की तरह बिख देख, अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है, मुझे या से जाने दो, इसी में तुम सब की भलाई है, और बात अगर हद से ज्यादा बिगड़ गई ना, तो मैं कुछ नहीं कर पाऊंगी और मैं तेरे से वादा कर दियू, करिश्मा सिंग, कि 24 गंटे के अंदर चाहे मुझे जमीन फोदनी पड़े या आस्मान चीरना पड़े, मैं हसीना मलिक को तेरे सामने लाकर खड़ा करूंगी, शिवानी की जबान, वही तो खुलवानी है हमको, और हम खुलवाकर रहेंग हमको ना सीधा-सीधा बात समझ में आता है, जो सीधा-सीधा दिखाई देता है, जो अभी दिखाई दे रहा है, कि तुम ही हो जो जान्तियों की मैडन सर कहा है, इसलिए शराफत से बता दो शिवानी, की मैडन सर कहा है, वरना वो हाल करेंगे महिया कसम, कि जब भी मुझ ख बख्ग झाओ अक तक कि राक कि पाओ क्दाओ कि करिशमा सेंग, मेरी बात सुन देख असीना मलिक को हम दोनों को इवचाना है जहन सर जहन अरे जानती है करिशमा सेंग, आपने क्या किया? अरे आपने बिना किसी कानूनी आदार, बिना एफायार के आपने शिवानी ताई को गिरफ़तार कर लिया हम सब जानते हैं, आपने जानती हैं, आपने कितना खतरना काम किया, क्या हो सकता है शेहर में? माफ की जिगा सर, और हम वही कर रहे हैं, जो हमें इस वक्त करना चाहिए जहां से मैडम सर गाया हुई है, उसके बारे में सिर्फ और सिर्फ शिवानी को पता था और यह पूरा शहर जानता है कि मैडम सर और शिवानी का कितना बड़ा दुश्मन ही है मैडम सर चिंगारी गैंके रास्ते का सबसे बड़ा काटा है और शिवानी को वो काटा हटाना था और उसने वही किया उसने मैडम सर को छुपाया है सर हम पता लगा करेंगे की मैडम सर कहा है हम सब जानते हैं हरे करिश्मा सिंग क्या कर रही है आप आप जानती है हसीना अमली कि चिंता हमें भी है हसीना मली कि घलाज उप्याफ़क तौर पर की जा रही है हम पुलिस वाले है हम इस तरह से भावनों में वेकर काम करने लगे ना तो चल चुका सुरक्चातंत्र आप जानते हैं करिस्पसिंग हो क्या रहा है आपके शहर में चिंगारी गैंग के समर्थक हतियारों से लैस होकर पुरे शहर में तबाही बचानी के तैयारी कर रहे हैं आपके थानी के तरह बढ़ रहे हैं अगर आपने शिवानी ताई को छोड़ा नहीं न तो पूरा शहर बरबाद हो सकता है हम तो ये कह रहे हैं आकले से काम लीजी और शिवानी ताई को छोड़ दीजी अब सब जानते हैं माफ किजेगा सर आपके आदेश का उलंगन कर रहे हैं इसके लिए आप हमें जो सजा देंगे हमें सुविकार लेकिन इस वक्त हमारी बढ़ती ही ये थाना हमारे हाथ से चला जाये का हमें बिलकुल परवा नहीं शिवानी को हमें बताना ही होगा कि मैडम से जहा कई भी है एक्दम सुरक्षित है जब तक वो नहीं बताएगी वो नहीं जाएगी जैहिंसा क्या हुआ? अपने-अपने हत्यार संभाले शिवानी के समर्टकों की हत्यारवन भीडियां आ रही है शिवानी को लेने और हमें उन्हें रोकना होगा और ये बात साबित करना होगा कि हमारे वर्दी का स्वाभी मान किसी भी भीड के अन्धे उन्माद से बहुत बड़ा है प्रान जाये तो जाये लेकिन बड़ती का शान ना जाये ये जंग है और ये जंग हम सब को जीतना होगा अन्माद से बहुत है झाल झाल